बदोही जिले के चौरी थाना शेद्र के निदूर गाउं में एक जहरीला साब के डसने से एक सत्रा वरिशिय बाला की दर्दनाक मौत हो गई बाला की मौत को लेकर परिजन गहरी शोक में डूब गए हैं आपको बता दे की चौरी शेद्र के निदूर गाउं निवासी मुर्तजा अली का सत्रा वर्ष ये बाला की तरह घर का काम काज करता था आज सुबह घर में कोई समान निकाल रहा था समान निकालते निकालते एक घर के दिवाल के कोने में जा पहुचा बताया जा रहा है कि दिवाल के कोने में एक जहरीला साप बैठा था और उसने साप को नहीं देखा जिसने बाला को डस लिया और साप के डसने से उसकी हालत जोरो से बिगडने लगी हाला की परिजन बाला को एक निजीची के साले में ले जाकर भरती करवाया भरती कराने के बाद डॉक्टर में जब देखा तो बालक की मृत्य हो चुकी थी और डॉक्टर बालक को बचाने में असफल रहा बालक की मौत को लेकर परिवार में दुख का पहार तूट पड़ा है और इस घटना से अगल बगल के पास पडोस बालक की मौत को लेकर तरह तरह की चर्चा बनी हुई है और लोग गम में डूब गए हैं